Hello friends, welcome to our YouTube channel Thai BL series hit bite love के एपिसोड थ्री में आपका स्वागत है। मैंने एपिसोड टू के पार्ट थ्री को भी एक्सप्लेन किया था, लेकिन उस वीडियो में कुछ ऐसी चीज़ें थी जो कि YouTube के गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रही थी, तो YouTube ने उसे बैन कर दिया, उस वीडियो को रिमूव कर दिया और मुझे एक वार्निंग दी है कि मैं इस तरह का वीडियो अपलोड ना करूं। तो मैं आगे जितने भी सीरीज़ होंगी उनमें जितने भी इस तरह के सीन होंगे जो कि YouTube की कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करते, मैं उनको स्किप कर दूंगा। एपिसोड के स्टार्टिंग में पुलिस वाले को दिखाया जाता है जो कि Matteo से पूछ रहे होते हैं कि क्या ये हंटर तुम्हारा है। तो यहाँ पे Matteo कहता है कि सारे हंटर एक जैसे होते हैं, तो आपको कैसे पता कि ये मेरा है। तो यहाँ पे पुलिस वाला कहता है कि मेरा है क्या मतलब, क्या तुम्हारे पास भी विप है? लेकिन एक हाई स्कूल स्टूडेंट के पास विप का होना मैं कुछ समझा नहीं, क्या तुम बीडीएसएमर हो? तो यहाँ पे Matteo कहता है क्यों, क्या मैं बीडीएसएमर हूँ तो इसका मतलब ये है कि मैं हिंसक हूँ, दिमागी रूप से पागल और इस तरह का कुछ कि मैं किसी को जाके मार दूंगा या ऐसा वैसा कुछ, मैं कोई साइको नहीं हूँ। फिर यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है, हमें वो सीन दिखाया जाता है जहाँ पे Matteo शकुन को अपने रूम पे लेकर आया होता है और उसको बीडीएसएम में यूज होने वाले सारे सामान के बारे में बता रहा होता है, उसको दिखा रहा होता है। तो यहाँ पे Matteo एक स्टिक उठाता है, अपने आप को उससे बीट करता है, कहता है कि मेरा प्लेमेट होने का मतलब यह है कि तुमको ये करना होगा। तो यहाँ पे शकुन कहता है कि अच्छा होगा, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे ऐसा चलना चाहिए, और ऐसा बोल के शकुन जाने वाला होता है। तो यहाँ पे Matteo उसको पकड़ लेता है और कहता है कि एक मिनट रुको। तो यहाँ पे शकुन कहता है कि ब्रो प्लीज मुझे जाने दो, मैं ये सब नहीं करना चाहता। तो यहाँ पे Matteo कहता है फिर तुम्हारे म्यूजिक क्लब का क्या होगा। तो यहाँ पे शकुन कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि मैं अपने व्यापार के बदले तुमसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट लूँ तो मैं ये नहीं करना चाहता। तो यहाँ पे Matteo कहता है कि अपने शब्दों को याद करो, वो किसने मुझसे कहा था कि मैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बदले अपने अप, अपने आप का व्यापार करूंगा। तो Matteo कहता है कि मैं तुम्हें अपना बॉयफ्रेंड बनाना चाहता हूँ, अगर तुम मेरे बॉयफ्रेंड और मेरे प्लेमेट बनोगे तो मैं तुम्हें पे करूंगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि बाकी के कपल प्ले करते हैं, मतलब पे करते हैं। यहाँ पे शकुन कहता है कि मैं मजाक नहीं कर रहा। तो यहाँ पे Matteo कहता है कि तो तुमसे किसने कहा कि मैं मजाक कर रहा हूँ, I am very serious. तुम्हारा अभी भी तुम्हारे बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप हुआ है और तुम मूव ऑन नहीं कर पा रहे हो, तुम्हारा एक्स अभी भी तुम्हें फोर्स करता है फुटबॉल खेलने के लिए जो कि तुम्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है, और इसलिए तुम म्यूजिक क्लब ज्वाइन करके मूव ऑन करना चाहते हो। तो यहाँ पे शकुन कहता है क्या तुमने सब कुछ सुन लिया? तो फिर Matteo कहता है कि हाँ मैंने सब कुछ सुना, वैसे मैं तुम्हारा बेस्ट तरीका हूँ मूव ऑन करने का। यहाँ पे शकुन कहता है कि क्या उन सारे सामानों के साथ प्ले करके, बाय the way मैं ऐसा सोचता हूँ कि हमें पहले डेट में इंटीमेट नहीं होना चाहिए, ये थोड़ा सा अच्छा नहीं होगा, तो ठीक है फिर मैं चलूँगा, ऐसा बोल के वो वहाँ से जाने वाला होता है। तो यहाँ पे Matteo शकुन को रोकता है और कहता है कि हे रुको, मैंने कब कहा कि हमें पहले ही डेट में जो है इंटीमेट होना है, हम तो बस इंटीमेशन ओरिएंटेशन करेंगे, और अगर तुम चाहते हो कि हम लोग तब तक साथ रहें जब तक हमारी शादी होना जाए तो हमें एक दूसरे के टेस्ट को तो समझना ही होगा। तो ये सुनकर शकुन बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है, कहता है क्या शादी? तो यहाँ पे मतलब Matteo कहता है कि अच्छा सुनो, एक्चुअली अगर तुम्हें डर लग रहा है तो मैं पहले तुम्हारा सब बन सकता हूँ। तो यहाँ पे शकुन कहता है सब ये क्या होता है? तो Matteo कहता है खैर डोम उस इंसान को बोलते हैं जो कि स्ट्राइक करता है और सब उस इंसान को बोलते हैं जो कि हिट होता है। तो यहाँ पे शकुन मना करता है। तो यहाँ पे Matteo कहता है रुको तुम ये कर सकते हो, मुझ पर भरोसा रखो। लेकिन यहाँ पे शकुन कंटिन्यू मना कर रहा होता है और Matteo उसको बार बार मनाने की कोशिश कर रहा होता है। और फिर यहाँ पे Matteo कहता है कि अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं सबको बता दूंगा कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो। फिर ये सुनकर शकुन रेडी हो जाता है। फिर मैंने सीन दिखा जाता है म्यूजिक क्लब का, जहाँ पे बहुत सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट रखे हुए होते हैं और उन सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को देख के येंग बहुत ज़्यादा हैप्पी हो रहा होता है।
और
शकुन से पूछता है कि तुमने ऐसा क्या करा कि तुमको ये सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट मिल गए। तो यहाँ पे शकुन कहता है कि बहुत कुछ। तो यहाँ पे ये कहता है क्या? तो यहाँ पे शकुन कहता है कि खैर तुम भूल जाओ सब चीज़ों के बारे में और मुझे ये बताओ कि क्या अब मैं इस क्लब में एडमिशन ले सकता हूँ? यहाँ पे कहता है कि नहीं, तुम अभी ज्वाइन नहीं कर सकते, उसने सिर्फ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए बजट दिया है लेकिन टीचर के लिए बजट नहीं दिया।
यहाँ पे
शकुन कहता है कि तुम क्यों नहीं सिखा देते? तो यहाँ पे कहता है कि मैं इनमें से कुछ भी नहीं बजा सकता, मैं तो बस कूलनेस के लिए प्रेसिडेंट हूँ। और कहता है कि अगर तुम्हें ये क्लब ज्वाइन करना है तो तुम Matteo के पास जाओ और उससे एक और बजट मांगो।
तो ये
सुनकर शकुन बहुत ज़्यादा शौक होता है, कहता है क्या और बजट मांगो? तो यहाँ पे ये कहता है कि अभी सिर्फ एक ही बजट बचा हुआ है, वो है म्यूजिक कंपटीशन का बजट।
और
अगर तुम ये बजट नहीं ला सके तो वैसे भी हमारा क्लब जो है वो डिसॉल्व हो जाएगा।
तो ये
सुनकर शकुन बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है, कहता है कि क्या, लेकिन मुझे तो पहले इसके बारे में नहीं पता था।
तो यहाँ
ये कहता है कि स्टूडेंट काउंसिल प्रेसिडेंट और क्लब लीडर को ये बातें पता है।
यहाँ पे
शकुन बहुत ज़्यादा शौक होता है, कहता है क्या स्टूडेंट काउंसिल प्रेसिडेंट इस बात को जानता है? तो यहाँ पे ये कहता है कि हाँ। तो यहाँ पे शकुन कहता है कि अब हमें किस तरह का बजट चाहिए, कोई बात नहीं, मैं एक बार उस पर स्ट्राइक करूंगा और फिर ये सब खत्म। तो यहाँ पे ये कहता है क्या एक और क्या? तो यहाँ पे शकुन कहता है कि कुछ नहीं, मैं दूसरे बजट की बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट सीन में Matteo को दिखा जाता है जो कि अपने ऑफिस में बैठा हुआ होता है और अपने बगल बैठे हुए लड़के से खुद को मसाज करने के लिए बोल रहा होता है। तो यहाँ पे शकुन आ जाता है, कहता है कि हे, क्या तुम्हारा मतलब मुझे टीज करने का था? तुम्हें पता था ना कि म्यूजिक क्लब के पास कोई भी बजट नहीं बचा हुआ है, कोई फायदा नहीं अगर उसके पास ड्रम है, मुझे फिर भी कॉन्टेस्ट में जाने को नहीं मिलेगा। और फिर वो Matteo के बहुत ज़्यादा करीब जाता है, उससे कहता है क्या तुम चाहते थे कि मैं फिर Matteo के बगल बैठे हुए लड़के को देखता है और कहता है कि मैं तुम्हारे पास आऊँ और तुम्हारे साथ वो सब फिर से करूँ। तो फिर Matteo कहता है कि ओह, अब तो तुम मुझसे और भी ज़्यादा अग्रेसिव होकर बातें कर रहे हो, याद रखना दोबारा मुझे कभी ब्रो मत बुलाना, और अगर तुम चाहो तो मुझे स्वीट हार्ट या ऐसा कुछ करके बुला सकते हो। तो यहाँ पे शकुन जो होता है बगल वाले लड़के को देख रहा होता है, तो Matteo समझ जाता है कि शकुन अनकंफर्टेबल फील कर रहा है। तो यहाँ पे Matteo उस बगल वाले लड़के को कहता है कि तुम बाहर जाओ। तो फिर शकुन कहता है कि क्या तुम्हें इस बात का डर नहीं है कि मैं बाकी लोगों से तुम्हारे बीडीएसएम स्टफ के बारे में बता दूंगा? फिर Matteo स्माइल करता है और कहता है कि ओह, तो तुम ऐसा सोचते हो कि तुम ये सारी बातें बता के मुझे एम्बेरस फील करा सकते हो, तो सुनो, मैं ये जानता हूँ कि मैं क्या हूँ और मैं क्या लाइक करता हूँ, मैं तुम्हारा एक्स नहीं हूँ।
तो यहाँ तो यहाँ पे
शकुन कहता है कि तुम्हें बार बार उसी के बारे में बात क्यों करना है।
तो यहाँ पे
फिर Matteo शकुन के बहुत ज़्यादा करीब आता है और कहता है कि बस मैं ये बताना चाहता हूँ कि सारे लोग तुम्हारे एक्स बॉयफ्रेंड के जैसे नहीं होते हैं।
तो यहाँ पे
शकुन Matteo को खुद से दूर करता है। तो अभी Matteo कहता है कि अगर तुम उस टॉक्सिक रिलेशनशिप से बाहर आना चाहते हो तो तुम अभी आ जाओ, तुम कब तक उसको अपनी ज़िंदगी इस तरह से अफेक्टेड करने दोगे। तो यहाँ पे शकुन कहता है बस बहुत हो गया और ऐसा बोल के जाने वाला होता है। तो यहाँ पे Matteo उससे कहता है कि अगर तुम्हारे पास ड्रम्स और गिटार हैं तभी तुम किसी भी कॉन्टेस्ट में नहीं जा सकते हो जब तक कि तुम्हें कोई बजट न मिल जाए, और अभी भी तुम्हारा क्लब डिसॉल्व हो सकता है। तो ये सुनकर शकुन को अच्छा तो नहीं लगता, लेकिन वो फेक स्माइल करके Matteo की ओर देखता है और उससे कहता है तो तुम मुझे बताओ कि तुम क्या करना चाहते हो।
ये सुन
सुन के Matteo स्माइल करता है, शकुन के बहुत ज़्यादा करीब जाते हुए बोलता है कि आज रात तुम मेरे पास आओ, सेम जगह और सेम टाइम पे।
तो
सुनकर शकुन कहता है क्या साइको आदमी हो, और ऐसा बोल के वो वहाँ से जाने वाला होता है। तभी यहाँ पे Matteo उसको रोक लेता है, कहता है कि बीडीएसएम एक साइकोपना नहीं है, जब तुम मेरे साथ ये प्ले करोगे तो अवश्य तुम्हारे मन को भर देगा।
और
तो यहाँ पे शकुन चला जाता है। तो Matteo चिल्ला के कह रहा होता है कि सिक्योरिटी गार्ड को बताना मत भूलना कि तुम एक हैंडसम लड़की के रूम पे आने वाले हो और मेरा रूम नंबर तीन सौ इक्यावन है। नेक्स्ट सीन में हमें शकुन को Matteo के रूम पे दिखा जाता है, जहाँ पे शकुन जो होता है बीडीएसएम के सारे सामानों में से एक सामान उठाता है और Matteo से पूछता है कि इसका यूज़ कैसे किया जाता है।
तो
Matteo से कहता है कि इसको बॉडी को टिकल करने यानी कि गुदगुदी लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसी तरह से शकुन सारे सामानों के बारे में पूछ रहा होता है और Matteo हर एक चीज़ के बारे में उसे बता रहा होता है। मैं आगे के सीन को स्किप करके आगे बढ़ रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि बच्चों के लिए सही नहीं है, नहीं तो YouTube फिर से मेरे चैनल को स्ट्राइक दे देगा।
नेक्स्ट
सीन में शकुन को बाथरूम में नहाते हुए दिखा जाता है, तभी वहाँ पे Matteo एंटर कर जाता है। Matteo को देख शकुन बहुत ज़्यादा शॉक हो जाता है, तो Matteo उसके साथ बाथटब में जाता है और शकुन को अपने साइड करके उसको लोशन लगाने लगता है। तो लोशन को देख के शकुन कहता है कि क्या इसका यूज़ भी बीडीएसएम में किया जाता है? फिर शकुन कहता है ऐसा नहीं है, ये एक लोशन है और इसका यूज़ मैं तब बॉडी पे करता हूँ जब मुझे बॉडी पे कैंडल टीयर्स यानी कि मोमबत्ती की जलने पे जो एक लिक्विड निकलता है उसको डालने के लिए करता हूँ।
तो
Matteo की ये बात सुनकर शकुन बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है और अपने चारों तरफ देखता है तो उसके चारों तरफ बहुत सारी कैंडल जल रही होती है जिनको देख के वो थोड़ा सा घबरा जाता है। फिर Matteo कहता है लेकिन आज जो मैं ये लोशन खरीद के लेकर आया हूँ इसका यूज़ मैं आफ्टर केयर के रूप में करता हूँ। तो यहाँ पे शकुन कहता है क्या आफ्टर केयर? तो यहाँ पे Matteo बहुत ज़्यादा स्माइल करता है और कहता है कि ये ऐसा है जैसा कि हम अभी कर रहे हैं, आई I mean mean, जब हम लोग अपना प्ले खत्म कर लेंगे बीडीएसएम का उसके बाद हम लोग एक दूसरे की केयर करते हैं और बिल्कुल ये भी वैसा ही है। तो ये सुनकर शकुन कहता है ठीक है फिर मुझे भी तुम्हारी आफ्टर केयर करने दो। और ऐसा शकुन होता है वो Matteo को लोशन लगाने लगता है। तो ये देख के Matteo बहुत ज़्यादा हैप्पी होता है और शकुन को thanks बोलता है तो फिर शकुन कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा बुरा प्ले करता हूँ, उसके बावजूद भी तुम मुझे thanks बोलोगे।
उसका प्लेमेट बनने के लिए। ये
फिर Matteo शकुन के बालों को बहुत प्यार से सहलाता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हें प्रेस करने की कोशिश कर रहा हूँ और तुम अभी भी अपनी इंसल्ट कर रहे हो, तुम इस दुनिया में सबसे ज़्यादा क्यूट इंसान हो, अपने आप को कॉम्प्लीमेंट देने की कोशिश करो। Matteo की ऐसी हरकतों को देख के शकुन बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और उसको अपना टॉक्सिक रिलेशनशिप याद आता है कि ये रिलेशनशिप तो उससे बेटर है। तब यहाँ पे Matteo जो होता है इसको देख कर शांत हो जाता है और उससे पूछता है कि शकुन क्या तुमको मुझसे कुछ कहना है या फिर कुछ ऐसा है जिससे तुम एग्री नहीं करते, अगर ऐसा कुछ भी है तो तुम मुझसे बता सकते हो, प्लीज़ मुझे बताओ।
और
तो यहाँ पे शकुन जो था टैब को टच करके बोल रहा था कि वो मैं मैं बस वो वो मैं। तब यहाँ पे Matteo जो था वो टैब का मुंह दूसरे साइड कर देता है फिर वो सडनली शकुन को किस करता है और यहाँ पे Matteo और शकुन का एक बहुत ही प्यारा और इमोशनल सा बहुत ही हसीन सा किस होता है।
और फिर
नेक्स्ट सीन में Matteo को शकुन की बैक पे लोशन लगाते हुए दिखाया जाता है। तो ये देख के शकुन जो होता है वो Matteo से कहता है कि अब मुझे भी ये आफ्टर केयर बहुत ज़्यादा पसंद आने लगा है और वो Matteo से कहता है ठीक है इधर आओ, अब मैं तुम्हें आफ्टर केयर कर देता हूँ। और फिर यहाँ पे जो शकुन होता है बहुत प्यार से Matteo की बैक पे मतलब लोशन लगा रहा होता है। सो फ्रेंड्स इस पार्ट को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। और हाँ, मैं आप लोगों से बताना भूल गया, हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।